प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 11 हिंदी की पाठ्यपुस्तक आरोह भाग एक के अध्याय पाँच में वर्णित कवि भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित घर की याद कविता पढ़ने जा रहे हैं। ये बात उन दिनों की है जब देश में आज़ादी की लड़ाई चल रही थी। 1942 में असहयोग आंदोलन के दौरान बहुत सारे नवयुवक देशभक्ति की भावनाओं से भरकर इन आंदोलनों में सक्रिय भूमिका निभा रहे थे। मातृभूमि की पवित्र बलिवेदी पर बलिदान होने के लिए नौजवानों में, यहाँ के हमारे देश के नागरिकों में देशभक्ति की भावनाओं का ज्वार बड़ी प्रबलता से उठ रहा था। भारत माता को दासता की बेड़ियों से मुक्त कराने के लिए नवयुवक बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे और इसी प्रकार कवि भवानी प्रसाद मिश्र ने भी अपने पिता श्री सीताराम मिश्र के आदर्शों का अनुसरण करते हुए देशभक्ति की भावनाओं से भरकर असहयोग आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। परिणाम स्वरूप इनको कारावास में डाल दिया गया। जब असहयोग आंदोलन के दौरान इनको कारावास में डाल दिया गया, ये कारावास प्रवास पर थे, कारावास में थे। एक रात बहुत जोर से बारिश हो रही थी, बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी, पानी बरस रहा था, खूब सारा पानी बरस रहा था और कवि के हृदय में अपने घर की, अपने प्रियजनों की स्मृतियां धीरे-धीरे जीवंत होने लगी और ये जैसे ही उसके घर की, अपने परिवारजनों की यादें कवि को आने लगी, उसका हृदय भाव विभोर हो गया, उसके नेत्रों में जल भर आया और देखते ही देखते उसे ऐसे लगने लगा मानो उसका घर, उसका परिवार, उसके परिवार के सदस्य उसकी आंखों के सामने तैरने लगे हों। तो आज हम सबसे पहले कवि भवानी प्रसाद मिश्र के बारे में कुछ जान, जानते हुए इस कविता को पढ़ें, पढ़ेंगे। कवि का परिचय, भवानी प्रसाद मिश्र का जीवन परिचय। भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म 23 मार्च सन 1913 ईस्वी में हुआ। इनका जन्म स्थान है टिगरिया गांव। यह मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। कवि भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म टिगरिया गांव में हुआ, जो होशंगाबाद जिले में मध्य प्रदेश में स्थित है और इनका जन्म 23 मार्च 1913 ईस्वी को हुआ। इनके पिता का नाम सीताराम मिश्र था और इनकी माताजी का नाम श्रीमती गोमती देवी था। गोमती देवी सरल और भावुक हृदयी महिला थी। उन्होंने बीए तक शिक्षा प्राप्त की और सन 1942 के असहयोग आंदोलन में भाग लेकर के भवानी प्रसाद मिश्र जेल गए। इन्होंने वर्धा के महिला कॉलेज में अध्यापन का कार्य भी किया। कुछ वर्षों तक हैदराबाद से निकलने वाली पत्रिका कल्पना का सह संपादन भी आपने किया है।
उनके द्वारा रचित कविताओं में दैनिक जीवन के सुख दुख व्यक्त हुए हैं। बहुत सरल भाषा में सहजता के साथ हृदय की जो भावनाएं उन्होंने व्यक्त की वही कविता बन पड़ी। वे सरल, सहज स्वभाव के गंभीर व्यक्तित्व के कवि थे। गांधी जी का अनुसरण करते थे, गांधीवाद को मानते थे, गांधीवाद पर उनकी आस्था थी। गांधीवाद पर आस्था रखने वाले मिश्र जी ने गांधी वांग्मय के हिंदी खंडों का संपादन किया और इस प्रकार कविता और गांधी जी के बीच सेतु का काम भी उन्होंने किया। भवानी प्रसाद मिश्र की कविता हिंदी की सहज लय की कविता है। इस सहजता का संबंध गांधी जी के चरखे की लय से भी जुड़ता है। जिस प्रकार की उनकी कविताएं हैं, बहुत सहजता के साथ आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, रात भर गिरता रहा है, प्राण मन गिरता रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है। इस प्रकार की जो लय है, इस लय का चरखे की लय के साथ तालमेल बनता है और इस सहजता का संबंध गांधी के चरखे की लय से भी जुड़ जाता है। इसलिए उन्हें कविता का गांधी भी कहा जाता है। कविता का गांधी भी उन्हें इसलिए कहा जाता है कि उनकी कविताओं की लय उनके चरखे की लय के साथ तालमेल बिठा लेती है, मिल जाती है और इस प्रकार इन्हें कविता का गांधी भी कहा जाता है। इनकी कविताओं में बोलचाल के गद्यात्मक से लगते वाक्य विन्यास को ही कविता में बदल देने की अद्भुत क्षमता है। अद्भुत क्षमता है। गांधीवाद पर आस्था रखने के कारण इन्होंने अहिंसा और सहनशीलता को रचनात्मक अभिव्यक्ति दी है। इनकी रचनाओं में अहिंसात्मकता और सहनशीलता को हम प्रभावी रूप से देख सकते हैं। 20 फरवरी सन 1985 को नरसिंहपुर में इनका देहावसान हो गया। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं सतपुड़ा के जंगल, सन्नाटा, सतपुड़ा के जंगल, सन्नाटा, गीत फरोस, चकित है दुख, चकित है दुख, खुशबू के शिलालेख, खुशबू के शिलालेख, बुनी हुई रस्सी, बुनी हुई रस्सी, अनाम तुम आते हो और इदम न ममय, और गांधी पंचशती इत्यादि इनकी रचनाएं हैं। एक बार इनकी रचनाओं को पुनः पढ़ते हैं। सतपुड़ा के जंगल, सन्नाटा, गीत फरोस, चकित है दुख, खुशबू के शिलालेख, बुनी हुई रस्सी, अनाम तुम आते हो, इदम न ममय, गांधी पंचशती आदि इनकी रचनाएं हैं। इस कविता का परिचय हम प्राप्त करते हैं। इस कविता में मूल रूप से घर की याद के मर्म को उद्घाटित किया गया है।
कवि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कारावास में रहा। इस काल में उसे अपने घर की याद सताती रही। विशेषकर कवि पिता को याद करता रहा कि वे उसके अभाव में दुखी होंगे, उसको याद करके बहुत दुखी होंगे। कवि को बार बार इस प्रकार का आभास होता कि घर पर उसके परिवारजन उसकी याद में, उसके विरह में बहुत दुखी रहे होंगे और विशेष रूप से वह अपने पिता को दुखी नहीं देख सकते थे। बार बार वो यही सोचते थे कि उनके बारे में, यानी कवि के बारे में सोच सोच करके कहीं उनके पिता दुखी तो नहीं हो रहे होंगे। उन्हीं को वह सावन के माध्यम से अपनी कुशलता का समाचार भिजवाता है और फिर वो सावन को, सावन के महीने में बरसते हुए मेघों को, यानी सावन को वह संदेश वाहक बनाता है और अपने पिताजी के पास अपनी कुशलता का समाचार भिजवाता है। वो अपनी कुशलता का समाचार भिजवाने के साथ साथ सावन को इस बात की भी पहले से ही ताकीद करता है, इस बात की भी रोकथाम करता है कि वो कहीं अब उनके पिताजी को जाकर के जेल की यातनाओं से भरी हुई विभिन्न प्रकार की यातनाओं के बारे में वह जानकारी नहीं दे दे। वो उनको ये नहीं बता दे कि कवि का मन, यानी उनके बेटे का मन, उनके देशभक्त बेटे का मन वहाँ पर नहीं लगता, बहुत निराशा में रहता है, रात रात भर जागता है और बहुत सारे कामों को इस अनमने भाव से करता है। कभी कभी तो कवि को ऐसा लगता है जैसे कि वो ये भी नहीं जानता कि उसका अस्तित्व क्या है। तो इस प्रकार से कवि उससे अपनी वास्तविकता न कहने के लिए मना करता है और घर की मार्मिक याद ही इस कविता का केंद्रीय भाव है। तो आइए पढ़ते हैं आज की इस कविता को। घर की याद इस शीर्षक से यह कविता है जिसे आज हम पढ़ने जा रहे हैं। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है। रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है। बहुत पानी गिर रहा है, घर नजर में तिर रहा है। घर जो मुझसे दूर है जो, घर खुशी का पूर है जो। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है। घर की घर में चार भाई, माई के में बहिन आई, बहिन आई बाप के घर, आह हाय रे परिताप के घर। घर में, घर की घर में सब जुड़े हैं, सबकी इतने कब जुड़े हैं। चार भाई चार बहिने, भुजा भाई प्यार बहिने। चार भाई चार बहिने, भुजा भाई प्यार बहिने। और माँ बिन पढ़ी मेरी, और माँ बिन पढ़ी मेरी, और माँ बिन पढ़ी मेरी, दुख में वह गढ़ी मेरी। और माँ बिन पढ़ी मेरी, दुख में वह गढ़ी मेरी। माँ की जिसकी गोद में सिर रख लिया तो दुख नहीं फिर। माँ की जिसकी गोद में सिर रख लिया तो दुख नहीं फिर।
माँ की जिसकी स्नेह धारा का यहाँ तक भी पसारा, उसे लिखना नहीं आता जो कि उसका पत्र पाता, उसे लिखना नहीं आता जो कि उसका पत्र पाता। पिताजी जिनको बुढ़ापा, पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा, जो अभी भी दौड़ जाएं, जो अभी भी खिलखिलाएं, जो अभी भी दौड़ जाएं, जो अभी भी खिलखिलाएं, मौत के आगे न हिचके, शेर के आगे न बिचके, मौत के आगे न हिचके, शेर के आगे न बिचके, बोल में बादल गरजता, काम में झंझा लरसता, बोल में बादल गरजता, काम में झंझा लरसता। आज गीता पाठ करके, दंड 260 करके, खूब मुगदर हिला लेकर, मूठ उसकी मिला लेकर, जबकि नीचे आए होंगे नैन जल में छाए होंगे, जबकि नीचे आए होंगे नैन जल से छाए होंगे, हाय पानी गिर रहा है घर नजर में तिर रहा है, हाय पानी गिर रहा है घर नजर में तिर रहा है। चार भाई चार बहिने, चार भाई चार बहिने, भुजा भाई प्यार बहिने, चार भाई चार बहिने, भुजा भाई प्यार बहिने, खेलते या खड़े होंगे नजर उनको पड़े होंगे। पिताजी जिनको बुढ़ापा, पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा, रो पड़े होंगे बराबर पांचवें का नाम लेकर, रो पड़े होंगे बराबर पांचवें का नाम लेकर। पांचवा मैं हूं अभागा जिसे सोने पर सुहागा, पांचवा मैं हूं अभागा जिसे सोने पर सुहागा। पिताजी कहते रहे हैं प्यार में बहते रहे हैं, आज उनके स्वर्ण बेटे लगे होंगे उन्हें हेटे, आज उनके स्वर्ण बेटे लगे होंगे उन्हें हेटे, क्योंकि मैं उन पर सुहागा बंधा बैठा हूं अभागा, बंधा बैठा हूं अभागा। और माँ ने कहा होगा दुख कितना सहा होगा, और माँ ने कहा होगा दुख कितना सहा होगा। आंख में किस लिए पानी, आंख में किस लिए पानी, वहां अच्छा है भवानी, आंख में किस लिए पानी, वहां अच्छा है भवानी। वह तुम्हारा मन समझकर, वह तुम्हारा मन समझकर और अपनापन समझकर गया है सो ठीक ही है, गया है सो ठीक ही है, यह तुम्हारी लीक ही है, यह तुम्हारी लीक ही है। पांव जो पीछे हटाता कोख को मेरी लजाता, इस तरह हो वो न कच्चे, इस तरह हो वो न कच्चे, रो पड़ेंगे और बच्चे, इस तरह हो वो न कच्चे, रो पड़ेंगे और बच्चे। पिताजी ने कहा होगा हाय कितना सहा होगा, पिताजी ने कहा होगा हाय कितना सहा होगा। कहां मैं रोता कहां हूं, कहां मैं रोता कहां हूं, धीर मैं खोता कहां हूं। हे सजीले हरे सावन, हे कि मेरे पुण्य पावन, हे सजीले हरे सावन, हे कि मेरे पुण्य पावन। तुम बरस लो वे न बरसें, पांचवें को वे न तरसें, तुम बरस लो वे न बरसें, पांचवें को वे न तरसें। मैं मजे में हूं सही है, घर नहीं हूं बस यही है। किंतु ये, बस बड़ा बस है, इसी बस से सब विरस है। किंतु उनसे यह न कहना, किंतु उनसे यह न कहना, उन्हें देते धीर रहना, उन्हें कहना लिख रहा हूँ, उन्हें कहना लिख रहा हूँ, उन्हें कहना पढ़ रहा हूँ, उन्हें कहना लिख रहा हूँ, उन्हें कहना पढ़ रहा हूँ। काम करता हूँ कि कहना, काम करता हूँ कि कहना, नाम करता हूँ कि कहना, काम करता हूँ कि कहना, नाम करता हूँ कि कहना, चाहते हैं लोग कहना, मत करो कुछ शोक कहना, चाहते हैं लोग कहना, मत करो कुछ शोक कहना, और कहना मस्त हूँ मैं, कातने में व्यस्त हूँ मैं, वजन सत्तर सेर मेरा और भोजन ढेर मेरा, वजन सत्तर सेर मेरा और भोजन ढेर मेरा, कूदता हूँ खेलता हूँ दुख डटकर ठेलता हूँ, कूदता हूँ खेलता हूँ दुख डटकर ठेलता हूँ, और कहना मस्त हूँ मैं, यह न कहना अस्त हूँ मैं, और कहना मस्त हूँ मैं, यह न कहना अस्त हूँ मैं। हाय रे ऐसा न कहना, हाय रे ऐसा न कहना, है कि जो वैसा न कहना, कह न देना जागता हूँ आदमी से भागता हूँ, कह न देना जागता हूँ आदमी से भागता हूँ, कह न देना मौन हूँ मैं, कह न देना मौन हूँ मैं, खुद न समझूं कौन हूँ मैं, देखना कुछ बक न देना उन्हें कोई सक न देना, देखना कुछ बक न देना उन्हें कोई सक न देना। हे सजीले हरे सावन, हे सजीले हरे सावन, हे कि मेरे पुण्य पावन, तुम बरस लो वेन बरसे पांचवे को वेन तरसे, तुम बरस लो वेन बरसे पांचवे को वेन तरसे। लीजिए अब हम इन पंक्तियों का भावार्थ और अर्थ ग्रहण कर रहे हैं। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है। कवि इन पंक्तियों में कह रहे हैं कि बाहर बारिश हो रही है, बादल बरस रहे हैं, खूब बारिश हो रही है, आज पानी गिर रहा है, पानी बरस रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, बहुत तेज बारिश हो रही है, रात भर गिरता रहा है और ये पानी रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है और उसका प्राण और मन दोनों ही घिर रहे हैं। जिस प्रकार हम देखते हैं कि आकाश में बादल घिरते हैं, एक के ऊपर एक बादल आपस में लिपट जाते हैं, उसी प्रकार से कवि का प्राण और मन दोनों घिर गए हैं घर की यादों में, घर की स्मृतियों में। घर जो ईंट, पत्थर, चूना और सीमेंट से नहीं बनता, घर बनता है परिवार के लोगों से, रक्त संबंधों से और वहाँ रहने वाले लोगों के आपसी प्रेम सद्भाव से।
तो जो उसके घर में रहने वाले लोग हैं, उसके जो प्रेमी और प्रियजन लोग हैं, उसके परिवार के जो लोग हैं, उसके माताजी हैं, पिताजी हैं, उसकी पत्नी है, उसके भाई है, उसकी बहनें हैं, इन सबको याद करके और उसका हृदय भाव विभोर हो रहा है और भाव विभोर हृदय से उसके नेत्र भी सजल हो आए हैं और उन सजल नेत्रों में अब वह अपने घर को, अपने परिवारजनों को याद कर रहा है। आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है। सन 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल में बंद कवि बाहर हो रही वर्षा को देखकर कहता है कि आज बरसात हो रही है, पानी बहुत अधिक बरस रहा है, वर्षा पूरी रात भर होती रही है। ऐसे वातावरण में कवि कह रहा है कि उसका मन और प्राण घर की याद में घिर गया है। उसको बहुत याद आ रही है अपने घर की, अपने परिवारजनों की, अपने पिताजी की, अपनी माताजी की, अपनी पत्नी की, अपने भाइयों की, अपनी बहनों की। तो इस प्रकार से कवि अपने परिवारजनों को, अपने घर को याद कर रहा है। बहुत पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है, घर की मुझसे दूर है जो, घर खुशी का पूर है जो। कवि अपने घर को और परिवारजनों को याद करते हुए कह रहा है कि बहुत पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है। ये जो पानी गिर रहा है बादलों से, बहुत पानी गिर रहा है बादलों से, उसी प्रकार उसके हृदय में भी अपने परिवार की स्मृतियों के साथ, परिवार की जुड़ी हुई मीठी यादों के साथ, खट्टी यादों के साथ, परिवारजनों के विभिन्न प्रकार के प्रसंगों के साथ जब वो विभिन्न बातों को याद करता है तो उसका मन भी भर उठता है, भाव विभोर हो जाता है, वो विहल हो जाता है और उसके नेत्र भी सजल हो जाते हैं, नेत्रों में बहुत सारा जल भर आता है और इन भरे हुए नेत्रों में वो अपने परिवारजनों को बार-बार याद करता है। उसका घर उससे दूर है, घर की मुझसे दूर है जो। घर दूर इसलिए है क्योंकि कवि कारागार में बंद है और उसका घर उससे दूर है। उसका घर कैसा है? खुशियों से पूरा भरा पूरा हुआ है। उसका घर खुशियों से भरा पूरा है। उसके घर में सभी प्रकार की खुशियां हैं। और घर में खुशियां कब आती है? जब घर घर में सहयोग हो, आत्मीयता हो, एक दूसरे का मान सम्मान हो, सहयोग हो, तो इस प्रकार के घर में जो खुशियां होती है, जो प्रसन्नता होती है, उससे भरा पूरा घर कवि का है। तो कवि अपने भरे पूरे घर को याद करके उनकी मधुर स्मृतियों में खोकर सजल नेत्रों से अपने परिवार को और अपने प्रियजनों को याद कर रहा है।
बहुत पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है, घर की मुझसे दूर है जो, घर खुशी का पूर है जो। तिरना का आशय है तैरना, पूर का आशय है भंडार, प्रवाह। बारिश अत्यंत तेज हो रही है और बहुत पानी बरस रहा है। घर परिवार की याद आने के कारण इस समय मेरी नज़रों में मेरा घर और मेरे परिवार के सभी सदस्य तैर रहे हैं। मुझे एक एक करके सबकी याद आ रही है और मेरा घर खुशियों से जैसे कि भरा पूरा है, अर्थात खुशियों का भंडार है, परंतु वही घर आज मुझसे दूर है। घर की मुझसे दूर है जो, घर खुशी से पूर है जो, खुशियों से भरा पूरा घर, लेकिन आज मुझसे वह दूर है। घर के घर में चार भाई, मायके में बहन आई, बहन आई बाप के घर, हाय रे परिताप के घर। घर के घर में चार भाई। कवि कह रहा है कि उसके घर में चार भाई हैं और चार बहनें हैं। मायके में बहन आई, उसके घर में, उसके घर में उसकी बहन आई है, यानी बहन अपने मायके में आई है। अपने मायके में जैसे ही बहन आई है, बहन आई बाप के घर, बाप के घर का आशय है बहन अपने मायके में आई है, अपने माता-पिता के घर में आई है, माता-पिता के सुख दुख के समाचार जानने आई है, उनसे मिलने आई है। और हाय रे परिताप के घर। लेकिन जैसे ही वो उस घर में पहुंची और उसे ये समाचार प्राप्त हुआ कि वहां पर उसके एक भाई को कारागार में बंद किया गया है, ये समाचार सुनकर के वो दुखी हो गई होगी, उदास हो गई होगी, बहुत ज़्यादा कष्टपूर्ण स्थिति में हो गई होगी। मायके का आशय है माँ के घर, परिताप का आशय है कष्ट और शोक। हाय रे परिताप के घर, यानी ऐसे घर में आ गई बहन जहां पर कष्ट है, जहां दुख है। दुख इस बात का कि उसका भाई कारागार में बंद है। कवि कहते हैं कि मेरे घर में चार भाई हैं और मेरी विवाहिता बहन भी अपने मायके में आज आ गई है। जैसा कि हम देखते हैं, श्रावण के महीने में रक्षाबंधन का त्यौहार भी आता है। भाई और बहन का जो प्रेम प्रदर्शन करने का यह त्यौहार है, पावन त्यौहार है, रक्षाबंधन का त्यौहार है। इस अवसर पर बहनें प्राय अपने मायके में अपने भाई की कलाई पर राखी बांधने के लिए आती है। जब बारिश हो रही है, ऊपर से पानी गिर रहा है, सावन के इस महीने में कवि ये विचार कर रहा है, कवि ये सोच रहा है कि उसकी बहन घर पे आई होगी और जब घर पर बहन आई होगी और भाई को घर पर नहीं पाया होगा तो उसको वह घर परिताप का घर लगा होगा, उसको कष्टों से भरा हुआ वो घर लगा होगा। वह अपने पिता के घर आई होगी। बहन यह बात सोचकर बहुत प्रसन्न होगी कि मायके में पहुंचकर वह अपने परिवारजनों से मिलेगी, अपने भाइयों से मिलेगी, अपनी मम्मी माताजी से और पिताजी से मिलेंगी, वह अपने भाई और बहनों से मिलेंगी। परंतु उसे मुझे न पाकर, मुझे यानी कवि को न पाकर बहुत दुख हुआ होगा। बहन को अपने भाई की अनुपस्थिति में अपने पिता का घर सुखद नहीं लग रहा और इसी भाव को परिताप का घर कहकर व्यक्त किया गया है।
भाई वहां पर उपलब्ध नहीं है, भाई मौजूद नहीं है, क्योंकि भाई तो कारागार में बंद है। इसलिए बहन को जो पिता का घर है वो परिताप का घर लग रहा है। घर की घर में सब जुड़े हैं, सबकी इतने कब जुड़े हैं, चार भाई चार बहिनें, भुजा भाई प्यार बहिनें। घर की घर में सब जुड़े हैं। घर ऐसा स्थान जहां पर सब आपस में जुड़े हैं, प्रेम बंधन में, एक दूसरे के साथ सहयोग करने में, एक दूसरे का सत्कार करने में, एक दूसरे का मान सम्मान करने में, एक दूसरे की भलाई को देखने में और उसके साथ सहयोग करने में। तो इस प्रकार से परिवार के सब लोग घर की घर में सब जुड़े हैं। घर की घर में सब जुड़े हैं, सबकी इतने कब जुड़े हैं, लेकिन सबके सब लोग इतने कब जुड़े हैं। कवि के मन में बार बार ये भाव आ रहा है कि कवि कारागार में है और घर पर वह नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति में, ऐसी स्थिति में घर में सारे के सारे जो सदस्य हैं, यानी उसके चार भाई हैं और चार बहनें हैं, ये आपस में किस प्रकार से एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं। चार भाई चार बहनें, भुजा भाई प्यार बहनें। यहाँ पर भुजा भाई, भुजा भाई कहकर कवि यह संदेश देना चाहता है कि भाई अपने भाई को पूरी तरह सहयोग देता है, उसके साथ समर्पित भाव से खड़ा रहता है और उसके हर क्रियाकलापों में वह पूरी तरह से सहयोग प्रदान करता है, भुजा के रूप में उसको सहयोग प्रदान करता है। और बहिने, बहिने प्यार बहिने, बहिने तो स्नेह का प्रतीक है, प्यार का प्रतीक है, पावनता का प्रतीक है, पवित्रता का प्रतीक है, निर्मलता का प्रतीक है। और इस प्रकार से चार भाई चार बहिनें, भुजा भाई प्यार बहिनें। कवि कहता है कि मेरे घर में भाइयों में आपस में घनिष्ठ प्रेम है, जिसके कारण वे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, बंधे हुए हैं। ऐसा भाईचारा और आपसी प्रेम बहुत कम लोगों में, बहुत कम परिवारों में देखने को मिलता है। मेरे चार भाई और मेरी चार बहनें हैं। मेरे भाई भुजा के समान मेरे सहयोगी हैं, मेरे साथ हर कदम पर मेरा सहयोग करते हैं। और मेरी बहनें प्यार और स्नेह की देवियां हैं, प्यार और स्नेह बांटती है। अर्थात भुजा के समान चारों भाई एक दूसरे का सहयोग करने वाले हैं, कर्मशील हैं और बलिष्ठ हैं, तथा चारों बहनें प्रेम व स्नेह की भंडार है, प्रेम और स्नेह को लुटाती है पूरे भाई, पूरे परिवार पर, भाइयों पर। और माँ बिन पढ़ी मेरी, दुख में वह गढ़ी मेरी। और मेरी जो माँ है वो बिना पढ़ी लिखी है, मेरी माँ साक्षर नहीं है, वो पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन दुख में वह गढ़ी मेरी, लेकिन मेरे दुख में वह बहुत ज़्यादा गढ़ गई है। मेरे दुख को उसने बहुत ज़्यादा अपना खुद का दुख भी मान लिया होगा, क्योंकि उसका पुत्र घर पर नहीं है, कारागार में बंद है और कारागार की जो यातनाएं हैं उनको सहन कर रहा है। तो इस प्रकार से माँ भी दुख में डूबी हुई होंगी। माँ की जिनकी गोद में सिर रख लिया तो दुख नहीं फिर, माँ, दुनिया का सबसे खूबसूरत और बेहतरीन शब्द माँ। माँ जिसकी ममता का कोई और छोर नहीं, माँ जिसके आंचल में हमें सुखद एहसास होता है, तृप्ति का एहसास होता है, आत्मीयता का एहसास होता है, स्नेह का एहसास होता है, वात्सल्यता का जो रस और जो भाव है उससे हमारी मन और प्राण की तृप्ति होती है। माँ, माँ की जिसकी गोद में सिर रख कर कवि यह चाहता है कि उसको पूर्णानंद की प्राप्ति हो जाए, उसको ऐसा लगे यदि उसका उसका सर माँ की गोद में है तो फिर किसी प्रकार का दुख उसको छू भी नहीं सकता। कवि ये चाहता है कि माँ अपनी गोद में उसके सर को रखकर सहलाए, उस पर अपना लाड प्यार और दुलार लुटाए, अपना वात्सल्य रस उस पर लुटाए, जिससे कवि को बहुत सुखद अनुभूति हो और कवि से दुख बहुत दूर चले जाए। गढ़ी डूबी हुई, कवि वर्णन करते हुए कहता है कि मेरी माँ बिना पढ़ी लिखी है और मेरे दुख में डूबी हुई है। दुख में इसलिए डूबी हुई है क्योंकि कवि कारागार में बंद है। कारागार में बंद होने की वजह से कवि परिवारजनों के साथ नहीं है और इसलिए उसकी माँ दुख में डूबी हुई है, क्योंकि मैं अन्य भाई बहनों की तरह उनके पास न होकर इस समय कारागार में कैद हूँ। और मेरी माँ ममता से इतनी पूरित है कि यदि एक बार उसकी गोद में अपना सिर रख लूं तो फिर कोई भी दुख लेस मात्र भी मेरे निकट नहीं आ सकता। जैसे ही मैं माता जी की अपनी माता जी की गोद में अपना सर रख लूं तो फिर मुझे संसार का सारा आनंद और प्रेम प्राप्त हो जाए। मैं वात्सल्य रस में डूब जाऊं, मैं माता जी के गोद में अपना सर रखकर उनके लाड और दुलार में सुखद एहसास करूं। माँ की जिसकी स्नेह धारा का यहाँ तक भी पसारा। कवि को इस बात का भी एहसास हो रहा है कि माँ का जो प्रेम और माँ की जो स्नेह की धारा है उसका अनुभव कवि उसके घर से लेकर कारागार तक कर रहा है। यानी कवि को ऐसा महसूस हो रहा है कि उसके घर में रहती हुई माँ की स्नेह की धारा कारागार तक भी उस तक पहुंच रही है और उसकी माँ का स्नेह और उसका वात्सल्य का भाव, उसका जो रस है वो कवि को प्राप्त हो रहा है। का यहाँ तक भी पसारा उसे लिखना नहीं आता। जैसे कि पिछली पंक्तियों में भी हमने पढ़ा कि उसकी माताजी को लिखना पढ़ना नहीं आता, वो साक्षर नहीं है। इसीलिए कवि यह कह रहा है, कवि को इस बात का मलाल है कि जो कि उसका पत्र पाता वह माताजी का पत्र नहीं प्राप्त कर सकता, इसलिए प्राप्त नहीं कर सकता कि उसकी माताजी को लिखना पढ़ना नहीं आता। उसकी माताजी लिख पढ़ नहीं सकती, इसलिए पत्र भी नहीं लिख सकती, चिट्ठी पत्री नहीं लिख सकती, इसलिए कवि माताजी के लिखे हुए पत्र को प्राप्त भी नहीं कर पाता।
पसारा, पसारा का आशय है फैलाव होना, प्रसार होना। कवि कहते हैं कि मेरी माँ के पावन स्नेह धारा का फैलाव यहाँ कारागार तक भी मुझे महसूस होता है। मुझे यहाँ भी उसके पावन स्नेह का अनुभव करके सुखद एहसास होता है। लेकिन दुख इस बात का है कि मेरी माँ पढ़ी लिखी नहीं है और इसलिए उसे पत्र अथवा चिट्ठी लिखना भी नहीं आता। यदि ऐसा होता तो उसका पत्र कारावास में भी उसके पुत्र के पास पहुंच जाता। तो इस प्रकार इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि कवि की माताजी की जो स्नेह धारा है उसका पसारा, उसका फैलाव कवि के घर से लेकर कारागार तक हो रहा है और वह इस स्नेह धारा से सिंचित हो रहा है। प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ आपने देखा स्नेह धारा, स्नेह धारा प्रेम की धारा, तो इसमें रूपक अलंकार हमें देखने को मिलता है। पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा। अब अपने पिताजी के शारीरिक सौष्ठव के बारे में और उनके व्यक्तित्व के बारे में कवि यहाँ पर हमें जानकारी दे रहे हैं इन पंक्तियों में कि पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा। पिताजी वृद्धावस्था में थे, लेकिन उसके बावजूद भी, शरीर की उम्र होने के बावजूद भी कवि अपने पिताजी के बारे में ये कह रहे हैं कि पिताजी को बुढ़ापा अभी तक नहीं व्यापा, एक क्षण भी नहीं व्यापा। भले ही वो शरीर से शारीरिक रूप से वृद्ध हो गए हों, लेकिन वो अपने मन से, अपने हृदय से अभी भी युवा है, जोश से भरे हुए हैं और एक क्षण भी नहीं व्यापा। इसका आशय यह है कि वृद्धावस्था से जनित, वृद्धावस्था जनित विभिन्न प्रकार की बीमारियां, विभिन्न प्रकार की कमजोरियां मेरे पिताजी में नहीं है। अभी भी उनके अंदर युवाओं जैसा जोश है, उत्साह है। किसी भी कार्य को वो बहुत उत्साह के साथ, उमंग के साथ करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं, तैयार रहते हैं। जो अभी भी दौड़ जाएं, अपने पिताजी की शारीरिक क्षमता के बारे में बताते हुए कवि कहते हैं कि मेरे पिताजी तो अभी भी दौड़ लगा सकते हैं, वो पूरी तरह से स्वस्थ हैं, शारीरिक रूप से पूरी तरह से वो चुस्त दुरुस्त हैं और वो अभी भी दौड़ लगा सकते हैं। जो अभी भी खिलखिलाएं, जो अभी भी जिंदा दिली के साथ अपने जीवन को जीते हैं, हृदय में उमंग भर करके, और वो हमेशा ठहाके लगा करके खिलखिलाने में भी पीछे नहीं रहते। जो अभी भी खिलखिलाएं, व्यापा का आशय है अनुभव होना। कवि कहते हैं कि मेरे पिताजी शारीरिक रूप से तो वृद्धावस्था को प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन वे अपने मन से बूढ़े नहीं हुए हैं। आज भी उनके हृदय में युवापन का जोश है और उत्साह समाया हुआ है। उनका शरीर अब भी स्वस्थ है और वे युवकों की तरह दौड़ लगा सकते हैं और वे अब भी जिंदा दिली के साथ खिलखिलाकर हंसते हैं। तो इस प्रकार इन पंक्तियों में अपने पिताजी के बारे में कवि हमें बता रहे हैं, उनके व्यक्तित्व के बारे में बता रहे हैं कि उनका जीवन सरलता, सादगी से भरा हुआ है, प्रकृति के नियमों के अनुसार वो चलते हैं। इस कारण से इतनी उम्र होने के बावजूद भी उनके अंदर बुढ़ापा दिखाई नहीं पड़ता और वे जोश के साथ भरे हुए हैं, जिंदा दिली के साथ भरे हुए हैं, वे दौड़ लगा सकते हैं, वो खिलखिलाकर हंस सकते हैं और इस प्रकार से कवि अपने पिताजी के बारे में हमें जानकारी दे रहे हैं। पिताजी के बारे में, उनके और गुणों के बारे में बताते हुए कवि इन पंक्तियों में हमें कह रहे हैं कि मौत के आगे न हिचके, शेर के आगे न बिचके, मौत के आगे न हिचके, शेर के आगे न बिचके, बोल में बादल गरजता, काम में झंझा लरसता। उनके बोल में बादल गरजता, काम में झंझा लरसता। हिचके का आशय है सकुचाना, मौत के आगे न हिचके, डरना, यानी वो मौत से डरते नहीं हैं, इतने निर्भीक हैं, इतने साहसी हैं, इतने जिंदा दिल हैं, इतने शौर्यवान हैं कि वो मौत से भी नहीं डरते। शेर के आगे न बिचके, उनका साहस इस स्तर का है, वो इतने साहसी हैं, इतने निडर हैं, इतने निर्भीक हैं कि विषम से विषम परिस्थिति का भी वो सामना करने के लिए तैयार हैं। यहाँ तक कि शेर से भी वो लड़ जाएं, शेर से भी वो नहीं डरते। बोल में बादल गरजता, उनकी बोल में, उनकी वाणी में बड़ी प्रखरता है, बड़ा जोश है, बड़ा उत्साह है, कड़क और जोश से भरी हुई उनकी वाणी है। ऐसा लगता है वो बोलते हैं तब मानो बोल में बादल गरजता, मानो बादल की गड़गड़ाहट हो रही है जब वे बोलते हैं। तो काम में झंझा लरसता, और किसी भी काम को करते समय झंझा, झंझा का आशय है आंधी तूफान जैसा होना, लरसता का आशय है लहराना। जिस प्रकार से आंधी तूफान आती है और लरसता, लरसता मानी लहराना, लरसता मानी शर्माना, तो इस प्रकार से उनका काम इतना द्रुत गति से होता है, इतना तीव्रता से होता है, इतने उत्साह और उत्साह से भरा हुआ होता है कि आंधी और तूफान भी शर्मा जाते हैं उनकी काम करने की गति को देख करके। तो इस प्रकार अपने पिताजी के व्यक्तित्व के बारे में कवि हमें इन पंक्तियों में जानकारी दे रहे हैं कि वे बहुत साहसी हैं, बहुत निडर हैं, बहुत हिम्मती हैं और उनका शारीरिक सौष्ठव बहुत बेहतरीन है। मौत के आगे वो बिल्कुल भी हिचकते नहीं, यहाँ तक कि इतने बहादुर हैं, इतने साहसी हैं कि शेर के आगे भी वो लड़ने के लिए तत्पर है, तैयार है। कहने का आशय यह है कि किसी भी प्रकार की विषम परिस्थिति में उनके पिताजी विषम परिस्थिति का, चुनौतियों का डटकर मुकाबला करने वाले व्यक्ति हैं। बोल में बादल गरजता, उनकी वाणी ओज से भरी है, प्रखरता से भरी है, बहुत जिंदा दिली से वो अपना जीवन जी रहे हैं। और जब वो बोलते हैं तो ऐसा लगता है जैसे बादल बादल गर्जना कर रहा हो, और काम भी बहुत फुर्ती से करते हैं, काम में झंझा लरसता। आज गीता पाठ करके दंड 260 करके, इन पंक्तियों में कवि अपने पिताजी के बारे में कह रहे हैं कि पिताजी का यह नियमित दिनचर्या का क्रम रहा है कि वो रोजाना गीता पाठ किया करते हैं। तो आज भी उन्होंने गीता पाठ किया होगा। आज गीता पाठ करके दंड 260 करके, और जैसा कि उनका शारीरिक सौष्ठव बहुत बलिष्ठ है, वो शारीरिक रूप से पूरी तरह स्वस्थ है और नियमित रूप से वो अपनी दिनचर्या में व्यायाम को भी उन्होंने शामिल कर रखा है। तो आज भी उन्होंने दंड बैठक लगाई होगी, 260 दंड बैठक उन्होंने लगाई होगी। खूब मुग मुगदर हिला लेकर उन्होंने जो मुगदर है उससे व्यायाम किया होगा। दंड का आशय है दंड बैठक लगाना, मुगदर का आशय है व्यायाम करने हेतु लकड़ी का बना हुआ एक उपकरण जिसको हाथों में लेकर के व्यायाम किया जाता है। मूठ मुगदर का हत्ता, जहां से मुगदर को पकड़ा जाता है उसे मूठ कहा जाता है। तो खूब मुगदर हिला लेकर आज भी उन्होंने मुगदर के द्वारा कसरत की होगी, व्यायाम की होगी, उसको खूब हिला हिला करके व्यायाम किया होगा। हाथों से, शरीर के विभिन्न प्रकार के क्रियाओं द्वारा उन्होंने आज भी व्यायाम की क्रियाएं की है, मूठ उसकी मिला लेकर। और उसके पश्चात जब उन्होंने व्यायाम कर लिया, मुगदर का प्रयोग कर लिया, उसके बाद में उसकी मूठ को मिला करके उन्होंने रख दिया होगा। कभी बरसात के वातावरण में घर की याद में डूबकर सोचने लगते हैं कि आज भी उनके पिताजी नित्य नियम के आधार पर गीता का अध्ययन करके उठे होंगे। वे नियमित रूप से शारीरिक कसरत भी करते हैं। आज भी गीता पाठ करने के पश्चात उन्होंने 260 दंड बैठक लगाई होंगी। और इस प्रकार व्यायाम करने के पश्चात मुगदर को घुमा घुमा कर भी व्यायाम किया होगा और अंत में उन दोनों मुगदरों की मूठों को मिलाकर अर्थात उन्हें नियत स्थान पर रखकर वे ऊपर से नीचे की तरफ आए होंगे। इस प्रकार आज हमने कवि भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित घर की याद कविता का यह पहला भाग पढ़ा। इस कविता का, घर की याद कविता का भाग दो लेकर हम शीघ्र ही आपके सामने पुनः उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार।